माफ़ कीजिएगा, जहाँ पे छोड़ा था वहीं से शुरू करता हूँ, वीडियो कट हो गया बीच में, कुछ टेक्निकल प्रॉब्लम आ गई। तो मैं ये मैं धीरज जी के कुंडली पे था। धीरज जी आपको यही बोलूँगा जी कि शादी करेंगे तो आपके लिए अच्छा रहेगा, बेबी प्लान करते हैं तो अच्छा रहेगा, बेबी के साथ हाँ उसमें कॉम्प्लिकेशन आए तो उसका रेजोल्यूशन ज़रूर करिएगा। लेकिन अगर आप एजुकेशन लाइन में रहते हैं या आप टीचिंग लाइन में रहते हैं या आप बच्चों से रिलेटेड कोई काम करते हैं तो उसमें आपको ज़रूर बेनिफिट मिलेंगे। अगर आप एक टीचिंग लाइन पे रहते हैं, एजुकेशन लाइन पे रहते हैं तो भी आपको अच्छा बेनिफिट मिलेगा, आपको सक्सेस उस फील्ड में ज़रूर मिलेगा। साइमल्टेनियसली ये बोलूँगा जी कि शादी करने के बाद आपका देखिए जो शादी का लॉर्ड है वो तीसरे घर में जाके बैठा, अगर वहाँ से देखूँ तो भाग्यस्थान में बैठा है, तो यहाँ पे कहीं ना कहीं आफ्टर मैरिज भी आपको अच्छा ग्रोथ मिलने के चांसेस बनते हैं। तो शादी ध्यान से करिएगा, लेकिन करने के बाद अगर आप सही डिसीजन लेते हैं, अगर यहाँ पे एक चीज़ क्लियर कर दूं कि राहु की महादशा में हो सकता है जी कि आप पैसे को रिलेटेड पैसा या फाइनेंसेस देख के शादी करें। मैं एडवाइजरी यही दूंगा जी कि उसमें भी थोड़ा आप अपने रिलेशनशिप को प्यार और उसमें देख के करिएगा जी कि आपके अंदर की इंटेंशंस क्या कहती हैं। अगर आप सिर्फ फाइनेंसेस देख के शादी करेंगे तो कहीं ना कहीं यहाँ पे कॉम्प्लिकेशन ज़रूर क्रिएट हो सकते हैं। तो इसलिए मैं एडवाइजरी ये दूंगा कि अपनी टाइमिंग को लेके, अपनी दशाओं को लेके, उसको ध्यान पर रखते हुए जो भी काम आप करें उसमें इंटेंशंस अच्छे होने चाहिए। हाँ, मजबूरी में कोई इंटेंशंस जा रहे हैं या कुछ हो रहे हैं वो अलग पॉइंट है, लेकिन अगर आप ये सोच के करें जी कि मैं अपनी पसंद की शादी करूंगा, जो मुझे सही लगती है उससे शादी करूंगा, तो पैसा अपने आप आ जाएगा, सक्सेस फाइनेंशियल अपने आप आ जाएगा। शादी के बाद आपके ज़्यादा अच्छा है, टीचिंग लाइन में भी आपको अच्छा प्रोफेशन मिलेगा। I hope धीरज जी आपको मैंने सवालों के जवाब दिए हैं। माफ़ कीजिएगा बीच में वीडियो थोड़ा सा डिटेक्ट हो गया। बच्चों से रिलेटेड काम करिएगा तो आपके लिए अच्छा रहेगा। आप बात कर लेते हैं सोनाली जी की। सोनाली जी सोनाली जी आपका सवाल आपका सवाल था जी, आपका लास्ट का मोबाइल नंबर है nine double three, nine double three आपके लास्ट के मोबाइल का नंबर है। ठीक है सोनाली जी, आपने सवाल पूछा कि कि सर मेरी शादी क्या शनि की महादशा में होनी चाहिए, क्या हो सकती है या नहीं हो सकती। और आपने सवाल ये पूछा जी कि अभी मेरी गुरु की महादशा चल रही है। गुरु की महादशा आपकी 2025 तक चलेगी सोनाली जी, हाँ सोनाली जी। और आपकी जो शनि की महादशा जो चल रही है वो आपकी चलेगी 2044 तक, ठीक है। शनि आपके अष्टम घर घर पे बैठा हुआ है, आठवें घर में बैठा हुआ है और गुरु के साथ ही बैठा हुआ है। गुरु यहाँ पे जो आठवां घर है, आपका जो लगन है वो लिब्रा है, तुला लगन किए हैं आप। आपके आठवें घर में जो नंबर लिखा है वो दो नंबर लिखा है, जिसके मालिक शुक्र हो जाते हैं और शुक्र खुद आपके लगन के मालिक हैं और लगन में ही बैठे हुए हैं। तो करेंगी तो आप लव मैरिज, पसंद की शादी करेंगी तो चांसेस तो यही बनते हैं। अब दूसरा पॉइंट तो ये बनता है कि अब मैं जोर ज़बरदस्ती क्यों करूँ, अब लव की मैरिज करी, क्या पता आपके पापा आपकी प, आपकी पसंद की लड़की आपके पापा शादी करा था, आपको बोलने की ज़रूरत ना हो और आप शादी कर लें, अरेंज मैरिज हो जाए। लेकिन चांसेस वही है कि लव के चांसेस बन जाते हैं। तो आप अपनी पसंद से शादी करें तो बेहतर रहेगा। बट ऐसा नहीं है जी कि लव मैरिज करेंगी तो कुछ है, मैंने ऐसा नहीं बोला, लेकिन चांसेस उसके बनते हैं, ठीक है। दूसरा, क्या शनि की महादशा में शादी करनी चाहिए? मैडम शनि की ही महादशा में शादी करिए। शनि की, शनि आपके लगन के योग कारक प्लेनेट है, अष्टम घर में बैठे हुए हैं। अगर आप जब शादी करेंगी तो शादी शुक्र के घर में बैठे हुए हैं, मित्र राशि में बैठे हुए हैं। अगर आप गुरु की, गुरु की दशा में शादी कर रही हैं तो गुरु का आपका मैं बता दूं, तीसरे घर का मालिक है गुरु, कंपिटे करेज मेहनत का घर का मालिक है और छठे घर के मालिक है, डेप्थ लाइबिलिटीज हेल्थ से रिलेटेड इश्यूज के मालिक होके वो अष्टम स्थान में बैठे हैं। हाँ, ये अष्टम का छठे का मालिक आठवें में जाके बैठा है, ये एक पॉजिटिव साइन है, बट ये कोई खास पॉजिटिव साइन नहीं है, क्योंकि गुरु अष्टम स्थान में कुछ खास अच्छा रिजल्ट देंगे नहीं, खासकर अगर वो शुक्र की राशि में बैठे हैं। तो आपके लिए एडवाइजरी यही रहेगा जी कि आप शनि की ही महादशा में शादी करें, और शनि की ही महादशा में आप जब शादी करेंगी, हाँ देख परख के करिए, शनि शादी में जरूर कुछ ना कुछ छोटे मोटे कॉम्प्लिकेशंस हैं, उन कॉम्प्लिकेशंस को सॉर्ट आउट करके शादी करिएगा। जब आप किसी से शादी करेंगी तब आप ज़रूर उन कॉम्प्लिकेशंस को डिस्कस कर लीजिएगा, उस हिसाब से शादी करिएगा। लेकिन शनि की महादशा शादी करने में कोई कॉम्प्लिक प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि आपके लगन में शनि चौथे और पंचम घर का मालिक है। पंचम घर का मालिक होकर और चौथे घर का मालिक होकर योग कारक प्लैनेट बनता है तुला लगन में, और योग कारक प्लैनेट होने के कारण शनि अपनी महादशा में ज़रूर आपको आपकी पसंद की शादी कराएगा, आपको ग्रोथ देगा। अगर अगर आप अभी शादी कर लेती हैं 2025 से पहले पहले, क्योंकि गुरु की महादशा चल रही है, तो मैं आपको ये बोलूँगा जी कि वो शादी टूट जाएगी। आपको मैं सावधान करके चल रहा हूँ, 2025 से पहले शादी मत करिएगा, 2025 के बाद शादी करिएगा। गुरु जरूर शादी के कारक होते हैं, ये ज़रूर मैं मानता हूँ, लेकिन किसी हमारे आपकी लगन गुरु से नहीं शुक्र से चल रहा है और उसके अंदर शनि योग कारक है। तो इस कारणवश ये बोलूँगा कि आप जिससे शादी करेंगे उससे आपको बहुत कुछ मिलेगा। मंगल आपके शादी का ज़रूर मालिक है, सेवन्थ हाउस का मालिक है, लेकिन वो सब चीज़ें सॉर्ट आउट हो जाएंगी जब आप शनि के शनि की महादशा में आएंगी। बेहतर रहेगा आप अपनी पसंद के ही लड़के से शादी करें और सोच समझ के करें, एक बार कुंडली मिलान करके करें, क्योंकि कहीं ना कहीं यहाँ पे मंगल भी कहीं ना कहीं कोई रोल प्ले करता है, तो इसको ध्यान में रख के करें। बट शनि की महादशा में शादी करेंगी तो कोई कॉम्प्लिकेशन होगा, ऐसी कोई ऐसा कोई नेसेसरी नहीं है, उल्टा बेहतर होगा। थोड़े से उपाय करिएगा शनि के, ज़रूर आपको बेहतर है, क्योंकि शनि यहाँ पे रेट्रोग्रेड है मेरे हिसाब से, जो मेरे को ध्यान है। तो अभी इस कुंडली में मैंने प्रॉपर लिखा नहीं है, शायद रेट्रोग्रेड है शनि यहाँ पे, जितना मुझे पहले मैंने जो देखा था। तो शनि अगर रेट्रोग्रेड है तो आपको मंगल के और शनि के उपाय ज़रूर करने पड़ेंगे। शनिवार और मंगलवार को जरूर शनि के उपाय कर लीजिएगा, आपको कोई दिक्कत नहीं है। शनि की महादशा में आराम से शादी करिए।
ठीक है, अब आयुष जी की बात होती है। आयुष जी के दो सवाल हैं। आयुष जी आपने पूछा है कि रिलेशनशिप और जॉब और बिजनेस। पहला सवाल रिलेशनशिप का है, दूसरा सवाल है जॉब और बिजनेस। आयुष जी आपका मैंने सबसे लास्ट में रखा था, ठीक है। रिलेशनशिप, जॉब और बिजनेस की बात कर लेते हैं। पहला पॉइंट तो बड़ा थोड़ा ऊपर नीचे का कुंडली है आपके लिए। मैंने जो प्रोफाइल, आपका जो प्रोफाइल है वो है पाइसेस लगन के हैं, आपके, आपका भी मालिक गुरु है, आपके लगन के मालिक गुरु हैं और आपके लगन में ही चंद्रमा बैठे हुए हैं। चंद्रमा यहाँ पे बैठे हुए हैं और आपका जो बिजनेस का लॉर्ड है, सेवेंथ हाउस का जो लॉर्ड है वो बुध है और बुध अपने ही राशि में बैठे हुए हैं, सिक्स्थ हाउस में ही बैठे हुए हैं, जहाँ सात जो आपकी लगन में सात सातवां घर है वहीं पे बुध खुद की राशि में बैठे हुए हैं छठे घर में, और अपने घर पे ये ऊंच के होके बैठे हुए हैं, वर्गों में ये अपना एक्सल्टेड होके बैठे हुए हैं और सूर्य सूर्य यहाँ पे साथ में बैठे हुए हैं। सूर्य यहाँ पे पंचम बारहवें स्थान के मालिक होकर सातवें घर में बैठे हैं, तो यहाँ कहीं ना कहीं हेल्थ से रिलेटेड प्रॉब्लम जरूर दे सकते हैं सूर्य, इसका ध्यान में रखिएगा, कहीं आपको या आपके पिता को कहीं ना कहीं हेल्थ से रिलेटेड प्रॉब्लम दे सकते हैं। अब आपने पूछा जी कि बिजनेस करूँ या जॉब। देखिए आपका जो प्रोफेशन, अगर आप मेडिकल लाइन में हैं, अगर आप एजुकेशन मेडिकल, अभी आपकी आयु कम है, अगर आप मेडिकल लाइन में एजुकेशन लेते हैं तो आप फार्मेसी और सर्जरी के रिगार्डिंग आप काम कर सकते हैं। सर्विस सेक्टर में आप जाएंगे तो अच्छा रहेंगे। अगर सर्विस सेक्टर से रिलेटेड कुछ भी काम करते हैं तो आपके लिए अच्छा रहेगा, चाहे मेडिसिन हो, चाहे सोशल वर्क हो या आप फार्मेसी का काम करें, तो वहाँ पे आप अपने एजुकेशन को लेके आप फ़ायदा दे सकते हैं। कहीं ना कहीं ये मुझे एक और चीज़ दिखाता है जी कि शादी के बाद आपको ज़रूर ग्रोथ मिलने के चांसेस बनते हैं। शादी के बाद आपको, अगर आप चाहते हैं, क्योंकि आपका जो प्रोफेशन है वो कहीं ना कहीं डुअलिटी में शो करता है। अब यहाँ पे मेरे को एक कंफ्यूजन आ गई है, वो कंफ्यूजन ये थी जी कि आपकी, देखिए एक बेहतर काम हुआ है, आपकी केतु की महादशा जो है 2017 तक कट गई है, तो आपकी कम आयु में आपकी केतु की महादशा कट गई है, जो कि बेहतर है आपकी कई सारी चीज़ों के लिए, क्योंकि अष्टम घर का केतु बहुत ज़्यादा इंसान को धार्मिक और कहीं ना कहीं एकाकीपन में डाल देता है। तो केतु की सत्तर दो हज़ार सत्रह तक जो दशा गई है, शुक्र के साथ जरूर केतु बैठे हुए अष्टम स्थान में, तो उस बात को नहीं छेड़ते हैं, उस बात को कभी और छेड़ेंगे। आ, केतु, अब आपकी शुक्र की महादशा चल रही है दो हज़ार सैंतीस तक चल रही है, यही मुझे एक कंफ्यूजन क्रिएट कर रहा है। आप कहीं ब्यूटी, म्यूजिक और कहीं क्रिएटिविटी में अगर इंडल्ज हैं तो ये रीडिंग आपके लिए डिफरेंट होगी। अगर आप ब्यूटी रिलेटेड, अगर आप कहीं काम कर रहे हैं या आप कहीं ब्यूटी या क्रिएटिविटी या म्यूज़िक रिलेटेड कहीं बिजनेस में हैं या कोई लिक्विड रिलेटेड बिजनेस में है, तो आपके लिए ब्यूटी म्यूज़िक इस, इस फील्ड में अगर आप गवर्नमेंट जॉब पकड़ते हैं तो आपके लिए अच्छा रहेगा, क्योंकि महादशा आपकी शुक्र की चल रही है। देखिए हो सकता है जी कि मैं गलत हूँ कहीं ना कहीं, आ, ये भी हो सकता है, लेकिन लॉ लॉ आप आपकी अगर आप आप अगर अपनी मदर या के साइड से अगर इन्फ्लुएंस्ड है तो कहीं ना कहीं मदर आपको टी आपको एजुकेशन लाइन से रिलेटेड या कहीं ना कहीं सर्विस लाइन, सर्विस और सर्विस मतलब सेवा के रिलेशन में भेज रही हैं। और अगर कहीं ना कहीं अगर आप फादर के फादर से रिलेट कर रहे हैं तो फादर कहीं ना कहीं एक अथॉरिटी को डिनोट कर रहे हैं। मैं शायद यहाँ पे आ, कुछ ऐस मतलब मैं कुछ ज़्यादा ही प्रिडिक्ट कर रहा हूँ, लेकिन अगर आपके फादर पॉलिटिशियन हैं, अगर आपकी मदर सर्विस सेक्टर से हैं या आपकी मदर या फादर में से कोई पॉलिटिशियन है, तो आप अपने बिजनेस को, अपने प्रोफेशन को पॉलिटिक्स में ज़रूर ला सकते हैं। आप नहीं, आप पॉलिटिक्स में ज़रूर जा सकते हैं, इसमें कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। आपके प्रो, आपके प्रोफाइल में ज़्यादातर बिजनेस को दिखा रहा है, कम एजुकेशन आपका कहीं बिजनेस जॉब के साथ एजुकेशन बिजनेस को दिखा रहा है, तो आपके लिए भी कंसल्टेशन का काम ज़्यादा अच्छा रहेगा। पॉलिटिक्स आपके लिए बेहतर रहेगा अगर आप पॉलिटिक्स से रिलेटेड नहीं है, क्योंकि यहाँ पे अगर आप पॉलिटिक्स से रिलेटेड होते हैं तो दो हज़ार सैंतीस तक आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा, क्योंकि शुक्र उसमें भी आपको काफ़ी अच्छा मदद देगा, ग्रोथ देगा, सडन ग्रोथ देगा। देखिए शुक्र गुरु छठे घर में बैठा हुआ है और छठे घर का मालिक सातवें घर में बैठा हुआ है, तो यहाँ पे कहीं ना कहीं ये दिखाता जी कंपटीशन कम बिजनेस, तो कंपटीशन कम बिजनेस तो मैं थोड़ा कंफ्यूज हुआ, लेकिन फिर मेरे दिमाग में बात है कि अगर कंपटीशन कम बिजनेस यहाँ पे शो कर रहा है आदमी, तो कहीं ना कहीं यहाँ पे आपको एक तरीके से पॉलिटिक्स की तरफ भी आपकी रुझान हो सकती है, अथॉरिटी फिगर आप पॉलिटिक्स में भी जा सकते हैं। अब हो सकता है मैं गलत हूँ, तो ये आपकी आपका वो हो सकता है जी कि आपके फादर पॉलिटिक्स में ना हो, या आपकी ये भी हो सकता है जी कि शादी के बाद आप पॉलिटिक्स में जाएं, या आपकी फैमिली जो वहाँ से रिलेटेड हो वो पॉलिटिक्स हो, तो ये भी एक प्रोफेशन हो सकता है। हालांकि शुक्र से रिलेटेड महादशा चल रही है शुक्र की, तो अष्टम से रिलेटेड कोई भी काम करे, मतलब सर्विस सेक्टर से कोई भी रिलेटेड काम करे, क्रिएटिव म्यूजिक से अगर कोई काम करते हैं तो भी वो भी अच्छा रहेगा। बहरहाल आपकी जो लगन के हिसाब से अगर कुंडली के हिसाब से बात किया जाए तो मेडिसिन मेडिसिन से रिलेटेड कुछ भी काम करते हैं या लॉ से रिलेटेड कुछ भी काम करते हैं वो भी अच्छा रहेगा। फार्मेसी, सर्जन, डॉक्टर, ये सब बिजनेस आपके लिए अच्छा रहेगा, क्योंकि ये ड्यूलिटी को शो करते हैं आपके लिए, आपके कुंडली में ड्यूलिटी का ज़्यादा अच्छा चांसेस बनता है। तो मेरे हिसाब से ये थी, मैंने मल्टीपल कुंडलियाँ आज फिर से रीड करी हैं, चार कुंडलियाँ मैंने रीड करी हैं, कुछ और कुंडलियाँ रीड करूंगा लेकिन उसमें टाइम लगेगा, प्लीज़ बेयर करिएगा मेरे साथ, थोड़ा वेट कर लीजिएगा। मैं कोशिश करूंगा जी कि जितनी हो सके और भी रीडिंग प्रोवाइड कर दूँ तीस नवंबर के बाद, तीस नवंबर की जिनकी सिलेक्शन हुई है। बाकी जिन जिनकी सिलेक्शन नहीं हुई है वो लोग रिपीट डाल दीजिएगा जब लास्ट वीडियो बनाऊँ तो, ठीक है। Thank you.